Welcome class six students. बच्चों एक्सरसाइज 2.2 को करते हैं। अब देखिए पहला क्वेश्चन है जैसे find the sum by suitable rearrangement, उपयुक्त क्रम, उपयुक्त क्रम में लगाकर योग ज्ञात कीजिए। ठीक है, अब हमने एसोसिएटिव प्रॉपर्टी साहचर्य गुण पढ़ा हुआ है, तो उसके अनुसार आप करिए कि आप किन्हीं भी दो नंबर्स को एक साथ जो ऐड कर सकते हैं, फिर बाद में उसमें तीसरा नंबर ऐड कर दीजिए। अब देखिए यहाँ पे, यहाँ पर सात है इसके अंत में और 363 के अंत में थ्री है, तो सेवन और थ्री टेन होता है, तो हम इन दोनों को जोड़ लेते हैं। ठीक है, एट थर्टी सेवन और थ्री सिक्सटी थ्री को हमने एक ग्रुप में कर लिया, ओके, और प्लस जो तीसरा नंबर बचा हुआ उसको बाद में लिख दिया। अब इन दोनों को ऐड करना आसान हो गया क्योंकि सात और तीन दस, शून्य हासिल लगा एक, छह और तीन नौ और एक दस, शून्य हासिल लगा एक, तो बारह सौ आ गया। बारह सौ प्लस दो सौ आठ, अब बारह सौ में दो सौ आठ जोड़ना बड़ा आसान हो जाता है, चौदह सौ आठ हो जाता है। ऐसा नहीं है कि केवल आप ऐसे ही जोड़ें, लेकिन हम उपयुक्त तरीका यही है कि अगर इन दोनों को जोड़ें तो शून्य वाली संख्याएं आ जाएंगी, तो फिर ऐड करना सरल हो जाता है। ठीक है, आप ऐसा नहीं कर सक-, ऐसा भी कर सकते हैं कि इन दोनों को ऐड कर लीजिए पहले ब्रैकेट लगा के, फिर इसमें ये ऐड कर दीजिए, बात एक ही है, लेकिन हम सरल तरीका अपनाते हैं। अब जैसे यहाँ पर देखिए, इस संख्या उन्नीस सौ बासठ, नाइनटीन सिक्सटी टू के अंत में दो है और वन फाइव थ्री एट के अंत में एट है, तो इन दोनों को ऐड करेंगे तो जीरोज वाले नंबर्स मिल सकते हैं, है ना। ठीक है, बासठ और अड़तीस सौ होता है बच्चों, है ना। और इसी तरह से तीन और सात, तो यहाँ शून्य वाली संख्याएं मिल सकती है, तो फोर फिफ्टी थ्री और सिक्स फोर्टी सेवन को एक साथ ऐड कर लेंगे। Nineteen sixty two plus fifteen thirty eight, bracket लगा दिया। ब्रैकेट लगाने का मतलब क्या है कि ब्रैकेट के अंदर के जो दो नंबर हैं उनको हम ऐड कर रहे हैं एक साथ, और फोर फिफ्टी थ्री और सिक्स फोर्टी सेवन को। ठीक है, तो इन दोनों को ऐड करके आया थ्री फाइव जीरो जीरो और इन दोनों को ऐड करके आया वन वन जीरो जीरो। अब पैंतीस सौ में ग्यारह सौ जोड़ना बड़ा आसान है, छियालीस सौ आ जाएगा। ठीक है ना। अच्छा, अब हम अगले क्वेश्चन की ओर बढ़े, क्वेश्चन नंबर टू को। ठीक है, उपयुक्त क्रम में लगाकर गुणनफल ज्ञात कीजिए। ठीक है, उपयुक्त क्रम में लगाकर गुणनफल ज्ञात कीजिए, या क्या कहें कि अब देखिए यहाँ पर दो गुणा सत्रह सौ अड़सठ गुणा पचास है, two into seventeen sixty eight into fifty है बच्चों। तो आप क्या करिए, टू और फिफ्टी को मल्टीप्लाई करना आसान है ना, तो टू और फिफ्टी को मल्टीप्लाई दिखाने के लिए आप उनको ब्रैकेट में रख लीजिए, two into fifty into seventeen sixty eight. अब टू इंटू फिफ्टी हंड्रेड हो गया, हंड्रेड में किसी नंबर को मल्टीप्लाई करना बड़ा ईजी है, आप उस नंबर के एंड में दो जीरोस रख दीजिए। Okay, four into one sixty six into twenty five, अब फोर इंटू ट्वेंटी फाइव हंड्रेड होता है, तो फोर इंटू ट्वेंटी फाइव को एक साथ लिख लेते हैं, मल्टीप्लाई बाय वन सिक्सटी सिक्स तो सिक्सटीन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड। ठीक है, इसी तरह से eight into two ninety one into one twenty five, तो वन ट्वेंटी फाइव इंटू एट को एक साथ लिख लेते हैं, क्योंकि एक one twenty five into eight one thousand हो जाता है, इंटू टू नाइन्टी वन हमने यहाँ लिख लिया। जिन दो नंबर्स को हम पहले मल्टीप्लाई कर रहे हैं, गुणा कर रहे हैं, उनको ब्रैकेट में रख दिया, one thousand into two ninety one तो two lakh ninety one thousand है ना।
इसी तरह से यहाँ देखिए six twenty five into two seventy nine into sixteen तो सिक्सटीन और सिक्स ट्वेंटी फाइव को एक साथ मल्टीप्लाई कर लेते हैं पहले। सिक्सटीन फाइव एट्टी ऐसा कुछ आता है ना यहाँ पे इसीलिए। तो टेन थाउज़ेंड आ जाता है बच्चों। Six twenty five into sixteen ten thousand into two seventy nine जो तीसरा नंबर बचा था वो हमने लास्ट में लिख दिया। तो ये क्या आ गया? सत्ताईस लाख नब्बे हज़ार। ओके? इसी तरह से two eighty five into five into sixty तो फाइव इंटू सिक्सटी को एक साथ मल्टीप्लाई कर लीजिए। ओके? ठीक है, यहाँ पर थोड़ा सा गड़बड़ हुआ है बच्चों, यहाँ फोर है, ठीक है? यहाँ पर फोर है, इसको ठीक कर लेते हैं। यहाँ पर फोर होना चाहिए या फाइव होना चाहिए, देखिए, फाइव होना चाहिए यहाँ पे, है ना? तो इसको हम ठीक कर लेते हैं। देखिए, यहाँ पर फाइव है, ओके, यहाँ पर फाइव है, टू एट्टी फाइव है, है ना? यहाँ पर ये टू एट्टी फाइव है, थोड़ा इसको बड़ा कर लेते हैं फॉन्ट को, टू एट्टी फाइव है यहाँ पे, ठीक है। तो इसी तरह से यहाँ पर भी टू एट्टी फाइव है, इसको भी ठीक कर लीजिए, फाइव, फॉन्ट बड़ा कर लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ये करेक्शन है, आप करेक्शन देख लीजिएगा, है ना। अच्छा, two eighty five into three hundred, ठीक है, तो मल्टीप्लाई कर लीजिए। इसी तरह से one twenty five into forty into eight into twenty five, तो वन ट्वेंटी फाइव को फोर्टी से मल्टीप्लाई करना, वन ट्वेंटी फाइव को फोर्टी से मल्टीप्लाई करना ज़्यादा आसान है, तो one twenty five into eight और फोर्टी इंटू ट्वेंटी फाइव को एक साथ लिख लिया, ठीक है। तो one thousand into one thousand, okay, इस तरह से करना है आपको। क्वेश्चन नंबर थ्री को देखते हैं बच्चों। क्वेश्चन नंबर थ्री देखिए, फाइंड द वैल्यू ऑफ. अब देखिए जो हमने डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी पढ़ी है, वितरण गुण हमने पढ़ा हुआ है, वो इस्तेमाल करना है बच्चों। अब देखिए two ninety seven into seventeen plus two ninety seven into three. अगर आपको कुछ ध्यान आ रहा हो कि देखिए कैसे, मान लीजिए तीन संख्याएँ ए बी और सी हैं, ठीक है, मान लीजिए तीन संख्याएँ ए बी और सी हैं, ठीक है, A into A into B हो गया प्लस ए इंटू सी हो गया, ए इंटू सी हो गया, है ना? ए इंटू सी हो गया। तो ये किसके बराबर हो जाएगा? देखिए, ये जो है ए अब यहाँ पे दो प्रोडक्ट हैं। एक प्रोडक्ट तो ये है बच्चों ए इंटू बी दूसरा प्रोडक्ट है ए इंटू सी उन दोनों का सम है बच्चों, उन दोनों का क्या है? सम है। तो आप देखिए इन दोनों में क्या चीज़ कॉमन है? ए कॉमन है आपके पास। क्या कॉमन है? ए और मल्टीप्लाई साइन कॉमन है। ब्रैकेट लगा देंगे तो ए गुणा बी में से ए बाहर ले लिया तो बचा क्या है यहाँ पे? बी बचा। प्लस साइन ऐसा कैसा आया और ए गुणा सी में से ए हम और गुणा का चिन्ह बाहर ले लिया तो बचा क्या है यहाँ पे? सी बचा। ठीक है? तो इसका इस्तेमाल करना है। वितरण नियम है ये, है ना? कौन सा नियम है? वितरण नियम बच्चों। वितरण नियम से हुआ है। ठीक है? तो आपने देखा कि ए गुणा बी प्लस ए गुणा C A into B plus A into C है तो देखिए इन दोनों गुणनफलों में, दोनों प्रोडक्ट्स में ए कॉमन है आपका। ये आपका डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी से हम कर रहे हैं। ठीक है, ऐसा करने से क्या होगा, देखिए 297 को कॉमन ले लिया हमने। ठीक है 297 को कॉमन लिया, ब्रैकेट के अंदर क्या बचा 17 प्लस ऐसा कैसा आएगा और 3 तो 17 प्लस थ्री क्या हो गया 20 है ना 297 ninety into twenty multiply कर लिया तो आपके पास आ गया 5940 ठीक है, इस तरह से करना है बच्चों। अब हम अगले क्वेश्चन की तरफ़ बढ़ते हैं, अगला पार्ट यानी कि, ठीक है, इसको देखिए ध्यान से। Five fifty four thousand two hundred seventy nine into ninety two plus eight into fifty four thousand two seventy nine. तो आप देखिए दोनों में ही एक प्रोडक्ट ये है बच्चों, ठीक है, और प्लस एक प्रोडक्ट ये है, तो five four two seven nine common है। देखिए यहाँ पे करेक्शन है, इसको ठीक कर लीजिएगा, है ना। तो ब्रैकेट में आ गया 90, देखिए यहाँ थोड़ा सा करेक्शन है, यहाँ पर five four two five four two seven nine है, ठीक है, ये थ्री नहीं था, ठीक है, इसको हटा लेंगे आप यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पर नंबर ही मैं दोबारा लिख देता हूँ, five four two seven nine, five four two seven nine, ठीक है। तो five four two seven nine क्या है आपका, यहाँ पर कॉमन है बच्चों।
ठीक है तो अब आप देखिए, इन दोनों में five four two seven nine common है प्रोडक्ट में, ठीक है तो five four two seven nine common लिया, मल्टीप्लाई साइन भी कॉमन आ गया, बचा क्या यहाँ पर से 92 और ये प्लस साइन आ गया यहाँ पे, और five four two seven nine को हमने बाहर ले लिया है गुणा में से, आठ में से जो गुणा था तो बचा क्या है, आठ बचा, तो एट बजी, आठ बज गया तो five four two seven nine into ninety two plus eight hundred हो गया, ठीक है तो ये आपका आंसर आ गया fifty four lakh twenty seven thousand nine hundred. Okay अच्छा अब आप देखिए कुछ सी पार्ट देखते हैं इसका, ठीक है, वितरण नियम का ही प्रयोग कर रहे हैं, है ना, तो A into B minus A into C, देखिए ध्यान से, एक प्रोडक्ट ये है, दूसरा प्रोडक्ट ये है, तो दोनों प्रोडक्ट्स में, दोनों गुणनफलों में eight one two six five common है, मल्टीप्लाई साइन भी कॉमन है, बच गया ब्रैकेट लगा दिया, eight one two six five common ले लिया जो कि 169 से मल्टीप्लाई हो रखा है, तो 169 ही रह गया अंदर, माइनस की जगह माइनस अपनी जगह आ गया, फिर eight one two six five into sixty nine में से eight one two six five बाहर ले लिया तो बचा यहाँ केवल 69, ठीक है, तो ब्रैकेट क्लोज कर दिया, one sixty nine minus sixty nine हो गया 100, तो eight one two six five into hundred, तो eighty one thousand lakh twenty six thousand five hundred. इस तरह से क्वेश्चंस को किया जाता है बच्चों, ठीक है। अच्छा, अब ये क्वेश्चन थोड़ा सा अलग है, हटके है डी पार्ट, इसको ध्यान से देखिए बच्चों। देखिए three eight four five into five into seven eighty two, यहाँ पर क्या है seven sixty nine into twenty five into two hundred eighteen, तो ट्वेंटी फाइव को हम लिख देते हैं फाइव इंटू फाइव। ऐसा क्यों किया है अभी समझ में आ जाएगा। देखिए फाइव इंटू फाइव कर दिया, ट्वेंटी फाइव को हमने लिख दिया फाइव इंटू फाइव। अब आप देखिए seven sixty nine into twenty five की जगह हो गया seven sixty nine into five into five, ठीक है, तो seven sixty nine into five को मल्टीप्लाई कर लीजिए तो ये आता है थ्री एट फोर फाइव। क्या आता है, थ्री एट फोर फाइव आता है बच्चों, इन दोनों को मल्टीप्लाई करके। अब आप देखिए एक फॉर्मेशन कैसी बन गई, three eight four five into five into two seven eighty two plus three eight four five into five into two hundred eighteen. अब आप देखिए इस प्रोडक्ट में और इस प्रोडक्ट में क्या चीज कॉमन है, दोनों प्रोडक्ट्स में, इस प्रोडक्ट में और इस प्रोडक्ट में क्या चीज कॉमन है वो सब देखिए, तो three eight eight four five into five common है, ठीक है? तो ये हमने बाहर ले लिया, ब्रैकेट लगाया। अब इस प्रोडक्ट में से three eight four five into five बाहर ले लिया तो बचा क्या सेवन एटी टू ये plus sign as it is आया। फिर इस प्रोडक्ट में से three eight four five into five बाहर ले लिया तो बचा क्या है केवल टू हंड्रेड एटीन तो three eight four five into five into one thousand तो मल्टीप्लाई करके आ जाएगा one crore ninety two lakh twenty five thousand ठीक है? तो ये वितरण नियम का फ़ायदा है। अब हमने जो वितरण नियम पढ़ा था बच्चों, वितरण नियम जो पढ़ा था उसी का प्रयोग है। ठीक है ना? अब वितरण नियम का दूसरा प्रयोग डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी का दूसरा प्रयोग फाइंड उपयुक्त गुणों का प्रयोग करके गुणनफल ज्ञात कीजिए। तो उपयुक्त गुण यही है कि 738 को डायरेक्ट 103 से मल्टीप्लाई ना करके हम 103 के को लिख सकते हैं 100 प्लस थ्री सौ धन तीन लिख सकते हैं। ओके तो 738 thirty eight into one zero three को हमने क्या कर दिया? 738 thirty eight into hundred and three को हमने ब्रैकेट में लिख दिया 103 को तोड़ दिया हमने दो संख्याओं के जोड़ में 100 प्लस थ्री। अब आप देखिए डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी से 738 thirty eight into ten hundred plus three तो 738 हंड्रेड से मल्टीप्लाई हुआ, ठीक है। फिर ये प्लस साइन ऐसा कैसा आया, फिर 738 दूसरे से भी मल्टीप्लाई होगा, है ना? डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी है देखिए, है कि नहीं? और आप 738 thirty eight into hundred करिए seventy three thousand eight hundred और इन दोनों को मल्टीप्लाई करिए टू टू वन फोर तो ऐड कर दीजिए दोनों को तो आ गया seven six zero one four. Direct multiply नहीं करना है, eight fifty four into one zero two है जैसे, तो वन ज़ीरो टू को आपने लिख दिया हंड्रेड प्लस टू। अब डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी से eight fifty four into hundred plus eight fifty four into two, distributive property है ना, थोड़ी देर पहले आपने देखी, यही है ना डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी। देखिए इस डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी से किया है आपने, है कि नहीं? मैं यहाँ पर इसको पेस्ट कर देता हूं। तो अब आप देखिए इस फॉर्मेशन को ध्यान से देखिए, ठीक है, इसको थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं बच्चों। अब इस फॉर्मेशन को देखिए, है ना, अब आप देखिए a into B plus A into C है, ठीक है। अगर मैं इस चीज को दूसरे क्रम में जब हमने लिखा था तो हमने दूसरे तरीके से लिखा कि इसको उठा के मैं यहां रख देता हूं, ठीक है, और यहाँ ये इक्वल टू साइन आ गया। तो आपने ये प्रॉपर्टी देखी, देखिए, है ना, a into B plus C, ठीक है, तो ए बी के साथ भी गुणा होगा प्लस ए सी के साथ भी गुणा होगा, यानी कि क्या, the multiplication.